हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस video में हम बात करने वाले हैं Irb infrastructure developers limited के बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसके शेयर पे 20 परसेंट का अपर सर्किट लगते हुए नजर आया था। तो चलिए आज डिस्कस करते हैं क्या इस स्टॉक में आगे और भी तेज़ी बनने की संभावनाएं हैं या गिरावट शुरू हो जाएगा, सारा चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और video को एक लाइक भी कर दीजिए। मैं आपके लिए इसे video लाते रहूँगा। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में Irb Infrastructure का शेयर प्राइस दो सौ पचपन रुपये पे ओपन हुआ था, दो सौ तिरपन रुपये तक का लो बनाया था। उसके बाद बड़ी तेज़ी देखने को मिली और दो सौ तिरानवे रुपये साठ पैसे तक का लेवल हमें देखने को मिला था और वहीं पे क्लोजिंग हुई थी। तो यहाँ पे 20 परसेंट का अपर सर्किट लगते हुए हमर हमें नज़र आया। तो दोस्तों अगर मैं कंपनी के प्रोफाइल की बात करूं तो यहाँ पे कंपनी जो है कंस्ट्रक्शन का काम करती है और ये जो रोड्स वगैरह होते हैं वो सारा चीज़ें बनाती है। तो ये जो कंपनी पूरी तरह से कंस्ट्रक्शन कंपनी है। तो यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो है 22 अक्टूबर को 25.6 परसेंट डिलीवरी उठाया गया था, जबकि ट्रेड भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में उस दिन हुआ था। उससे पहले 40 और 35, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं डिलीवरी का परसेंटेज हमें डेली बेसिस पे बहुत बढ़िया देखने को मिल रहा है। अगर रिटर्न की बात करूँ तो दो सौ तिरानवे रुपये साठ पैसे भी करंट प्राइस चल रहा है और पिछले एक साल में एक सौ इक्यावन परसेंट का बढ़िया रिटर्न दिया है। लॉन्ग टर्म पे भी बढ़िया रिटर्न दिया है सत्रह दशमलव नौ एक का, और यहाँ पे तीन साल में, दो साल में भी बहुत बढ़िया तीन सौ ग्यारह परसेंट का रिटर्न दिया है। सिक्स मंथ में ये स्टॉक ने एक सौ अठहत्तर परसेंट का बड़ा रिटर्न दिया है। देख सकते हैं आप कितना बड़ा यहाँ पे अच्छा रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। इनके जो क्वार्टर्स के सेल्स है हमारे पास है, नाइन क्वार्टर्स के सेल्स हमारे पास है और इनके सेल्स में लगातार इम्प्रूवमेंट इम्प्रूवमेंट हमें देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट भी बढ़िया 106 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है लास्ट क्वार्टर में, वहीं पिछले साल पैंतालीस दशमलव सात एक करोड़ की प्रॉफिट हुई थी। तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी बढ़ रहा है, कंपनी लगातार प्रोग्रेस में है और एक दस हज़ार तीन सौ उन्नीस करोड़ की एक स्मॉल कैप कंपनी है दोस्तों। डेट की बात करें तो यहाँ पे अट्ठारह हज़ार छः सौ पाँच करोड़ की डेट है कंपनी के पास, कैश दो हज़ार तीन सौ उनचालीस करोड़ है और एसेट इकचालीस हज़ार एक सौ इकहत्तर करोड़ है। इस तरह के कंपनी में डेट होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कंस्ट्रक्शन का काम है तो सब चलता है, ठीक है। उसके बाद प्रमोटर्स की होल्डिंग अंठावन दशमलव चार छः परसेंट है और सबसे अच्छी बात प्रमोटर्स ने अपने होल्डिंग्स को बरकरार रखा है, ना बढ़ाया है ना घटाया है।
एक चीज़ यहाँ पे मुझे दिख रहा है, यहाँ पे जो इन्होंने जितना भी इनके जो होल्डिंग्स है वो गिरवी रखा है सत्रह, वो नाइन क्वार्टर से सत्रह का सत्रह ही है। ना ही उन्होंने अपने प्रमोटर्स होल्डिंग को बढ़ाया है, ना ही प्लेस्ड जो परसेंटेज होते हैं प्रमोटर्स होल्डिंग का गिरवी जो रखा हुआ है उसको भी कम नहीं किया है। ठीक है, तो नेगेटिव चीज़ है इनको, अगर ये कंपनी अपना जो प्लेस्ड है उसको अगर कम करती तो ज़्यादा अच्छा रहता। अब यहाँ पे 22 अक्टूबर को हायर डिलीवरी क्वांटिटी हमें देखने को मिला है, 2.3 गुना ज़्यादा डिलीवरी उठाया गया इस शेयर पे, और हायर ट्रेड क्वांटिटी भी हमें देखने को मिला है, 3.6 गुना ज़्यादा जो है यहाँ पे हमें ट्रेड देखने को मिला है। और इस स्टॉक ने बढ़िया ब्रेकआउट भी दिया है, दो सौ पैंतालीस रुपये बावन वीक का हाई था, उससे पंद्रह परसेंट ऊपर निकल गया है और दो सौ तिरानवे रुपये साठ पैसे का बढ़िया क्लोजिंग दिया है दोस्तों। तो दोस्तों ये स्टॉक ऑलरेडी बहुत रैली कर चुका है। अब यहाँ पे अगर आप एंट्री लेते हैं तो ऊपर के लेवल पे फंस सकते हैं। आपको इंतज़ार करना चाहिए। अगर आप इसका शेयर खरीदना चाहते हैं तो थोड़ी सी करेक्शन होती है तब आपको लेना चाहिए। अच्छे अच्छे स्टॉक, बड़ी बड़ी कंपनियां का जो स्टॉक है वो गिरता है। एक अगर वैल्यूएशन नाम की एक होता है, वैल्यू वैल्यूएशन होता है तो बड़े बड़े स्टॉक गिर जाते हैं। पिछले दिनों आपने आईआरसीटीसी का देखा होगा, तो यहाँ पे भी गिरावट हो सकती है। आपको थोड़ा सा ध्यान से संभल कर यहाँ पे ट्रेड करना है या इन्वेस्टमेंट करना है तो अभी सही समय नहीं है, आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए करेक्शन का। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसके इंट्रिंसिक वैल्यू, करंट वैल्यू की, तो इसका जो करंट वैल्यू है इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से भी ज़्यादा है। एफडी से अच्छा रिटर्न दे रही है कंपनी, डिविडेंड भी देती है बढ़िया। एंट्री पॉइंट सही नहीं है, जैसे कि मैंने आपको बताया है, रेड फ्लैग, रेड फ्लैग नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो है कंपनी जो बहुत ज़्यादा तेज़ी हो चुका है, तो यहाँ पे जो है हमें गिरावट देखने को मिल सकती है। एएसएम लिस्ट में नहीं है कंपनी, बढ़िया अभी तक तो नहीं है। तो चलिए मैंने आपको यहाँ पे सारा चीज़ें बता दी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए इसे वीडियो लाते रहूँगा।